तो दोस्तों, भारतीय नौसेना के नेवल फाइटर जेट के टेंडर को लेकर के और इसी के साथ में भारतीय वायुसेना की जो 114 राफेल फाइटर जेट की एमएमआरसी डील है, तो दोनों को लेकर के एक बड़ी जानकारी सामने निकल करके आई है। और कल के ही वीडियो में मैंने आप सबको बताया था कि कैसे अब सरकार खुद भारतीय एविएशन प्रोग्राम को लेकर के एक्टिव हो चुकी है और अब हमारी गवर्नमेंट भी ये चाहती है कि जल्द से जल्द हमारी वायुसेना और साथ में नौसेना के लिए जो एविएशन प्रोग्राम है इनको काफ़ी ज़्यादा फास्ट ट्रैक किया जाए, जिसमें सबसे पहले तो तेजस एम के टू और एमका की जो टाइमलाइन है इसको लेकर के डीआरडीओ, एडीए और साथ में हमारी जो एचएएल है तीनों को हमारी सरकार के द्वारा फटकार लगाई गई थी। इसके बाद में हम जेट इंजन को बनाना चाहते हैं, जिसके लिए पीएम मोदी जी के साथ में फ्रांस की साफरान कंपनी की जो सीईओ हैं इन्होंने खुद मुलाकात की थी। और आप सबको पता होगा कि Safran company Rafale fighter jet के जेट इंजन को बनाती है, इसी के साथ में हेलीकॉप्टर के इंजन को बनाती है। यानी कि ये जो फ्रांस की कंपनी है ये फ्रांस की एक बड़ी जाइंट कंपनी है जो कि अलग-अलग प्रकार के इंजन्स को बनाती है। तो इसी के बाद में अब ये जानकारी सामने निकल करके आई है कि पीएम मोदी जी जुलाई के मंथ में फ्रांस को विजिट करेंगे और इस विजिट के दौरान में यहाँ पर हम सबसे पहले तो भारतीय नौसेना का जो नेवल टेंडर है उसको फाइनल करेंगे, जिसके अंतर्गत भारत लगभग 26 की संख्या में जो राफेल फाइटर जेट है इसको अपनी नौसेना के लिए खरीदेगा। तो आप सबको पता होगा कि हम दो कैरियर यानी कि आईएनएस विक्रमादित्य और आईएनएस विक्रांत को अपने बेड़े में शामिल कर चुके हैं और भारतीय नौसेना की जो डिमांड है 26 राफेल फाइटर जेट की, ये इमरजेंसी के तहत है, यानी कि हमको जल्द से जल्द ये जो फाइटर जेट है ये अपनी नौसेना के बेड़े में शामिल करने होंगे, क्योंकि इससे पहले हमारे पास 44 की संख्या में मिग 29 के फाइटर जेट है जो कि दोनों कैरियर के लिए सफिशिएंट नहीं है। इसके बाद में यहाँ पर यह भी बताया जा रहा है कि हमारी जो वायुसेना है जो कि लगभग 114 राफेल फाइटर जेट को खरीदेगी, तो उसी समय इस डील को लेकर के एक बड़ा फैसला किया जा सकता है, जहां पर कुल मिलाकर के एमएमआरसी डील और साथ में भारतीय नौसेना का जो एमआरसीबीएफ टेंडर है दोनों को मर्ज करके इस डील को फाइनल किया जा सकता है। तो इससे पहले आप सबको पता होगा कि अगर हम 114 राफेल फाइटर जेट को खरीदते हैं तो इसकी मैन्युफैक्चरिंग को भारत के अंदर किया जाएगा, जिसके चलते रिलायंस ग्रुप और साथ में दसोल्ट ने जो जॉइंट वेंचर सेटअप कर रखा है, जिसे हम सब DRAL के नाम से जानते हैं, यानी कि दसोल्ट रिलायंस एरोस्पेस लिमिटेड, तो यही राफेल के जो completely knockdown assembly kits होंगी तो उनको भारत के अंदर असेंबल करेगी। और इसके चलते आने वाले समय में जो राफेल फाइटर जेट है ना केवल इससे हमारी आवश्यकताओं को पूरा किया जा सकेगा, बल्कि हम आने वाले समय में बाकी देशों को भी इस फाइटर जेट को एक्सपोर्ट कर सकते होंगे, क्योंकि राफेल के जो ऑर्डर हैं ये फ्रांस के पास में काफ़ी ज़्यादा बड़े नंबर के अंदर आ चुके हैं, जिसके चलते इनके देश में इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग और साथ में असेंबली लाइन है वो एक काफ़ी ज़्यादा लंबे समय तक बिजी रहने वाली है। तो ऐसे में अगर इनको भारत के अंदर इसको असेंबल करने के लिए एक फैसिलिटी मिल जाती है तो कहीं ना कहीं ये इनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा आसान रहेगा और इससे भारत को भी थोड़ा बहुत फ़ायदा होगा, जिससे कि हमारे देश में एक फ़ाइटर जेट को कैसे मैन्युफैक्चर किया जाता है, कैसे उसे असेंबल किया जाता है, तो इसको लेकर के इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होगा और इसी के साथ में इतनी बड़ी डील को करने के कारण हमको राफेल फाइटर जेट की जो टेक्नोलॉजी है वो भी शेयर की जाएगी, यानी कि ट्रांसफ़र की जाएगी, जो कि भविष्य में हमारी वायुसेना का जो फ्यूचर है उसे भी तय करने में एक काफ़ी ज़्यादा बड़ा इम्पैक्ट डालेगी और एक काफ़ी ज़्यादा बड़े रोल को यहाँ पर निभाएगी। इसी के साथ में यहाँ पर बताया ये भी जा रहा है कि फ्रांस के साथ में EMALS सिस्टम और साथ में जो एक कैरियर के लिए इलेक्ट्रिक प्रपल्सन सिस्टम होता है तो उसको लेकर के भी बातचीत की जाएगी और इसको लेकर के भी एक काफ़ी ज़्यादा बड़ा डिसीजन इस यात्रा के दौरान में लिया जा सकता है। तो कुल मिलाकर के अगर आप पीएम मोदी जी की जुलाई मंथ की इस विजिट को देखते हैं तो ये भारत के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी, क्योंकि पीएम मोदी जी और फ्रांस के प्रेसिडेंट यानी कि इमैनुअल मैक्रोन के बीच में इस प्रकार की मीटिंग को हुए एक काफ़ी ज़्यादा लंबा समय हो चुका है और इस दौरान में फ्रांस और भारत के बीच में छोटे मोटे मतभेद भी हुए जो कि जी ट्वेंटी समिट को लेकर के थे, छोटी मोटी नोकझोंक भी हुई जिसको अब फाइनली इस मीटिंग के दौरान में सुलझा लिया जाएगा और दोबारा से दोनों देशों के जो रिलेशन है ये आप सबको दोबारा से काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिखाई देंगे। तो दोस्तों ओवरऑल इस पूरी वीडियो के बाद अब आप सबको क्या लगता है comment सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप चैनल के ऊपर पहली बार आए तो प्लीज़ से चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।